हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हम एक और वीडियो में आपके लेके आया हूँ जिसके अंदर आपको मैं exchange का प्रोसेस बताने वाला हूँ। और ये वीडियो सिंपल नॉर्मल वीडियो नहीं रहने वाली है। इसके अंदर amazon और Flipkart दोनों की कवर होने वाला है। और इसके अंदर डिफरेंस पता चलेगा आपको कि Flipkart से exchange और amazon के exchange के अंदर क्या डिफरेंस रहता है और आपको कौन सा प्रेफर करना चाहिए। तो जो ये आप मेरा फ़ोन देख रहे हैं, ये रियलमी का टू प्रो था। जब ये मैंने exchange करने लगा था उससे पहले मैंने वीडियो बनाई थी। ये ये देख सकते हैं फ़ोन की कंडीशन बिल्कुल मेरी तरफ से फ़ोन बिल्कुल ओके था। स्क्रीन के अंदर कोई क्रैक नहीं, कोई डिस्टॉर्शन नहीं थी। बैक साइड से थोड़े बहुत स्क्रैचेस थे कवर के साथ आ जाते हैं जो डस्ट पार्टिकल के थ्रू, मगर एज अ कोई मतलब बॉडी के अंदर कोई डिफेक्ट नहीं था मेरे अकॉर्डिंगली। मगर जब मैंने Flipkart के साथ इसको exchange किया, मैंने exchange किया था रियलमी नाइन प्रो प्लस के साथ। मैंने स्क्रीनशॉट भी शेयर किया था यूट्यूब पोस्ट के अंदर, मैंने फ़ोटो शेयर की थी आप सबके साथ। जब मैंने प्रोसेस स्टार्ट किया, देखिए ये Flipkart के एग्जीक्यूटिव आए थे और इन्होंने मेरा फ़ोन ले लिया। उसके बाद इन इनकी चेकिंग शुरू हो जाती है फ़ोन के अंदर और ये पूरा साइड से दाएं बाएं पूरा आपका फ़ोन चेक करेंगे, प्रॉपरली चेक करेंगे, कोई ना कोई कमी निकालने की कोशिश रहेगी अगर आपके फ़ोन में कोई कमी होगी। अब ये साइड से दाएं बाएं पूरा एक पूरा टाइम लेते हैं। ये पाँच मिनट उन्होंने लिया मेरा फ़ोन चेक करने के लिए। और अगर आपने Flipkart का exchange कंप्लीट प्रोसेस देखना है, क्या क्या स्टेप बाय स्टेप चेक करते हैं, वो मैंने वीडियो बना रखी है, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको, ज़रूर चेक करना। और आपको कैसे amazon से Flipkart से प्रोसेस स्टार्ट करना है, कैसे exchange करना है, उसकी वीडियो भी है, तो वो भी आप देख सकते हैं। तो जैसे कि आप देख रहे हैं, एग्जीक्यूटिव ने पूरा फ़ोन चेक किया है और एक कमी भी निकाल दी है फ़ोन के अंदर। और ये अब मुझे बताने वाले हैं कि कमी क्या है, तो वो मैं आपको दिखाऊंगा अभी वीडियो के। तो जैसे कि आप देख रहे हैं Flipkart एग्जीक्यूटिव मेरे पास आ चुका है और ये मेरे से मुझसे पूछ रहे हैं कि ये आपके फ़ोन में ये कमी है, आपका थोड़ा बैंड आ रखा है बॉडी के अंदर। तो मैं आपको दिखाऊंगा अभी किस कारण से वो कह रहे थे। तो अब इसमें अब मैंने उससे पूछा मुझे कितना एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा कि इस फ़ोन को exchange हो जाएगा। तो ये देखिए पूरी साइड से फ़ोटोग्राफ होएगी, बैक से फ़ोटो खींचेगा वो, मतलब एक Flipkart का प्रॉपर एक सिस्टम है कि कैसे कैसे चेक करते हैं फ़ोन को। तो Flipkart वालों ने मेरे से पच्चीस सौ रुपये एक्स्ट्रा मांगे थे इसको exchange करने के लिए। तो मैंने उस टाइम मना कर दिया उनको। तो मैंने कहा चलिए एक बार amazon से भी ट्राई करेंगे। तो जैसे कि आप देख रहे हैं, अब मैंने फ़ोन को ले लिया वापस उनसे और आपको मैं दिखाना चाहूँगा उसने क्या कमी निकाली फ़ोन के अंदर। मेरे को नहीं पता था, मेरी जगह फ़ोन बिल्कुल ओके होगा, exchange हो जाएगा। मगर जब देखिए उन्होंने बताया मेरे को, ये देखिए उन्होंने ऐसे प्रेस करके दिखाया मेरे को कि थोड़ी बॉडी बाहर आ चुकी है। देखिए बैटरी थोड़ी अंदर से फूल चुकी है, जिससे कि बॉडी बाहर आ रही है। और इसको प्रेस करके देखते हैं तो ऐसे ऊपर नीचे हो रहा था थोड़ा सा। देखिए थोड़ा सा मेरे को भी लगने लग गया बाद में कि हाँ चलिए हो सकता है शायद से।
तो मगर फिर भी मैंने exchange नहीं किया क्योंकि वैल्यू बहुत कम सी लग रही थी मेरे को। तो मैंने चल देखते हैं एक बार amazon से भी ट्राई करेंगे और किसी और जगह से ट्राई भी करके देखेंगे एक बार। तो फिर मैंने चलिए एक बार फिर मैंने वापस ले लिया फ़ोन। अब जो मैं आपको प्रोसेस दिखाने वाला हूँ वो सारा amazon का प्रोसेस होगा, उसको भी आप ध्यान से देखना कैसे amazon चेक करता है। आप देख लीजिए बाकी फ़ोन में कोई कमी नहीं लगी थी मेरे को, बस ये थोड़ा बेंड सा उन्होंने बताया था। जो अब देख रहे हैं ये amazon का प्रोसेस स्टार्ट होने वाला है। और amazon के प्रोसेस में एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, अपने फ़ोन को फॉर्मेट नहीं करना है पहले, क्योंकि अगर आपने पहले फॉर्मेट कर दिया फ़ोन को तो आपको दोबारा से amazon की एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी और अपनी ईमेल आईडी से जिससे आपने नया फ़ोन ऑर्डर करा है उसके साथ लॉगिन करना पड़ेगा amazon के अंदर। तो जैसे देख रहे हैं उसने लॉगिन कर लिया है मेरे फ़ोन के अंदर और जोन सा मैंने फ़ोन ऑर्डर करा था OnePlus का। जब भी आप amazon से exchange का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं तो आपके पास ऐसे ऑप्शन आते हैं कि आपका फ़ोन डैमेज है या बॉडी डैमेज है, स्क्रीन डैमेज है, तो ये प्राइस लिस्ट आ जाती है आपके सामने। अगर जोन सा सिलेक्ट करेंगे उसी के अकॉर्डिंग आपका प्राइस सेट होता है। जो amazon का जो प्रोसेस है आप देख सकते हैं, आपको अपने फ़ोन को इरेज नहीं करना, ये चीज़ का ध्यान रखना, नहीं तो वो दोबारा से आपको लॉगिन वगैरह करना पड़ेगा सारा कुछ। और आप देख सकते हैं जैसे आप माई ऑर्डर्स में जाएंगे तो आपको ऑप्शन मिलता है पिकअप वेरिफिकेशन का, जैसे आप देख पा रहे हैं run a verification on a device to be exchange. तो ये उसी फ़ोन से होगा जिस जो फ़ोन आपने exchange करना है। उसके बाद सारा कुछ amazon का जो एग्जीक्यूटिव आता है उनके पास कोड वगैरह होते हैं, वो आपके फ़ोन में डालते हैं, वो सारी वेरिफिकेशन अपना खुद करते हैं। I M I A number जरूर वेरिफिकेशन होती है, ये चीज़ का ध्यान रखना आप। और ये सारा कुछ प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद आपने फ़ोन का सारा डाटा इरेज कर लेना है और उनको फ़ोन हैंड ओवर कर देना है। और ये बिल्कुल टेंशन फ्री प्रोसेस हुआ, आप देख सकते हैं, कोई हमें इतना टेंशन नहीं, जरूरत ही नहीं पड़ेगी कि फ़ोन चेक करने जो जैसे जैसे Flipkart के अंदर होता। तो आप amazon से भी ज़रूर ट्राई कर सकते हैं अगर आपके फ़ोन में कोई कमी है। हाँ, कोई अगर मेजर फॉल्ट है, अगर स्क्रीन ख़राब है आपकी या कुछ डेंट दिख रहा है सामने ही और आपने लिखा है कि मेरे अंदर फ़ोन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो वैल्यू कम हो सकती है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। तो फ्रेंड्स इस वीडियो के लिए इतना काफ़ी है। कोई भी डाउट हो आपको इसके कमेंट करके पूछ सकते हैं। Okay friends, have nice day, bye bye.